नमस्कार साथियों, मैं डॉक्टर राजेश सर आप सभी का स्वागत करता हूं। अधीनस्थ सेवा चयन आयोग लखनऊ के द्वारा एक बड़ी भर्ती का विज्ञापन दे दिया गया है। इस विज्ञापन का संबंध चूंकि स्वास्थ्य विभाग से है और हमारे अपनों के घरों में ही या हमारे अपने ही इससे भी जुड़े हुए हैं, तो चलिए जिनका भी आया है स्वागत है और इनके बारे में जानकारी पूरा करके आगे बढ़ने का प्रयास करें सभी लोग। तो देखिए, इसमें साफ साफ लिखा है, उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग लखनऊ, विज्ञापन संख्या 11, परीक्षा 2024, स्वास्थ्य कार्यकर्ता महिला मुख्य परीक्षा। विज्ञापन के प्रकाशन की तिथि 14 अक्टूबर 2024। ऑनलाइन आवेदन शुल्क जमा करना प्रारंभ होने की तिथि 18 अक्टूबर से। ध्यान रखिएगा, इसमें जो आवेदन प्रारंभ होगा वो 18 अक्टूबर से होगा और शुल्क जमा करने या सबमिट करने की जो अंतिम तिथि है वो 27 नवंबर तक आप इसमें फॉर्म को भर सकते हैं। और उसके बाद शुल्क समायोजन या किसी तरह की कोई त्रुटि है उसको सुधारने का या परिवर्तन करने का जो आपको अवसर मिलेगा वो 4 दिसंबर तक। इसका मतलब इसमें लास्ट क्रियाकलाप को करने का जो आपको अवसर मिलेगा वो 4 दिसंबर तक। उसके बाद इसमें कोई भी जो है संशोधन या किसी भी तरह का कोई कार्य आप नहीं कर पाएंगे। तो सबसे पहले इसमें जो है विशेष रूप से दिनांक पर ध्यान रखिएगा। बाकी सारी चीज को देखिए, इसमें बहुत सारी बातें अपना लिखी गई है, ठीक है। और आप सभी को कहते हैं इसमें जो विशेषता है वो ये है, ये स्वास्थ्य कार्यकर्ता महिला मुख्य परीक्षा हेतु अभ्यर्थियों की शॉर्ट लिस्टिंग उनके प्रारंभिक अर्हता जो पेट का इसको है, पेट 2023 के उसमें लिया गया है, ठीक है। ये पेट 2023 में जो भी छात्र इसमें सम्मिलित हुए होंगे ये वही इस फॉर्म को जो है भर पाएंगे, ये ध्यान रखिएगा। के स्कोर के आधार पर की गई जाएगी। अतः इस परीक्षा में प्रतिभाग केवल वही अभ्यर्थी ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं जो प्रारंभिक अर्हता परीक्षा 2023 में सम्मिलित हुए हैं एवं उन्हें आयोग द्वारा स्कोर का कार्ड जारी किया गया। प्रारंभिक अर्हता परीक्षा में अब्सोल्यूट स्कोर कार्ड अथवा नॉर्मलाइज स्कोर में शून्य या उससे कम नकारात्मक, मतलब जो आपको 2023 का पेट आपने दिया है उसमें अगर आपका मार्क शून्य या आपका माइनस में नहीं है तो जो भी अभ्यर्थी है वो इस फॉर्म को सबमिट कर पाएंगे। आवेदन के लिए सीधे ऑनलाइन आवेदन होगा। इन्हीं के जो है साइट पे जाके आपको UPSSSC के ही साइट पे जाके आपको आवेदन करना है। और परंपरागत रूप में जो जिस तरह से सबसे मांगा जाता उसी तरह के सारे विवरण इस पद के लिए भी मांगे गए हैं, तो कोई नई चीज इसमें नहीं मांगी गई है, ठीक है।
आप सभी को पता है इसके लिए जो अभी चूंकि इसके बाद शॉर्ट लिस्टिंग हुई, इसके लिए जो परीक्षा शुल्क लगेगा मात्र सभी के लिए देखिए पच्चीस सौ, उसमें किसी भी मतलब इसमें एक तरह कोई शुल्क नहीं, जो प्रोसेसिंग चार्ज है वही लिया जा रहा है, मात्र पच्चीस रुपए है और सभी के ऑनलाइन प्रक्रिया शुल्क ले ली जा रही है, आवेदन शुल्क नहीं है। ठीक, तो इसमें किसी को ये नहीं है कि किसी को कोई छूट है, ऐसा कुछ नहीं है। आवेदन में संशोधन के लिए भी आपको पता है, और जो रिजर्व रिजर्व कैटेगरी के लोग होंगे, जो उत्तर प्रदेश के लोग होंगे, आप अपने रिजर्वेशन के दायरे में जिसमें आएंगे आप उसमें जो है आपको लाभ मिलेगा। और जो टोटल पदों की संख्या है भैया, ठीक है, सीधे देख लीजिए, ठीक है, यहां पर देख लीजिए पांच हजार दो सौ बहत्तर। तो ये जो पांच हजार दो सौ बहत्तर है, ठीक है, वो अलग अलग है। अनारक्षित का देखिए दो तेईस सौ निन्यानवे या चौबीस सौ है, ठीक है। अनुसूचित जात के चार सौ पैंतीस है, अनुसूचित जनजात के आपके तीन सौ नब्बे हैं, अन्य पिछड़ा वर्ग के पंद्रह सौ उनसठ है, ईडब्ल्यूएस के चार सौ निन्यानवे, इस तरह से पाँच सौ बहत्तर कुल पदों की संख्या है, ठीक। बाकी इसमें जो क्षैतिज आरक्षण की बात होती है किसी तरह के, वो यहाँ पर साफ स्पष्ट किया गया, ठीक है। आरक्षण के लिए आपको अपने राज्य के तहसील से कुछ चीजें आपको बना के सर्टिफिकेट आपको अपलोड करना होगा। अधिमानी अर्हता के रूप में उत्तर प्रदेश चिकित्सा स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण विभाग स्वास्थ्य कार्यकर्ता और स्वास्थ्य पर्यवेक्षक पुरुष और महिला अराजपत्रित सेवा नियमावली 2018 के भाग चार नियम नौ के अनुसार अन्य बातों के समान होने पर सीधी भर्ती के मामले ऐसे भर्ती को अधिमान दिया जाएगा जो प्रादेशिक सेना में न्यूनतम दो वर्ष की अवधि तक सेवा की हो या राष्ट्रीय एनसीसी का भी प्रमाण पत्र हो। तो इस रूप में उनको जो है क्या की जाएगी। और ये समूह गा की भर्ती है, ठीक है, गा किसकी, समूह गा की भर्ती है, ये भी ध्यान रखिएगा, ठीक है। उसके बाद इसमें जो है देखिए लिखित परीक्षा एवं योजना, इसमें लिखा है विज्ञापन संख्या ग्यारह दो हजार स्वास्थ्य कार्यकर्ता महिला मुख्य परीक्षा के अंतर्गत स्वास्थ्यकर्ता के रिक्त पदों पर चयन हेतु कार्मिक विभाग कार्मिक अनुभाग तीन उत्तर प्रदेश शासन के शासनादेश इतना इतना दिनांक तीन ग्यारह दो हजार इक्कीस द्वारा अनुमोदित लिखित परीक्षा हेतु परीक्षा योजना पाठ्यक्रम भर्तियों की सूचना विज्ञापन के साथ संलग्न है। प्रश्नगत विज्ञापन के लिखित परीक्षा की तिथि के संबंध में यथा समय पृथक से सूचित किया जाएगा। मतलब इसके लिए जो क्या सब्जेक्ट है, विषय है, वो देखिए यहाँ पर जो है एक पूरा शासनादेश यहाँ पर इसमें जो है इन्होंने संलग्न किया है, ठीक, उसको आप देख करके ये जान सकते हैं। आपके लिए जो है देखिए यहाँ पर उत्तम विज्ञापन संख्या ग्यारह परीक्षा दो हजार चौबीस स्वास्थ्य कार्यकर्ता महिला मुख्य परीक्षा के संबंधित परीक्षा योजना पाठ्यक्रम। ठीक है, तो शासनादेश कब का है? 3 नवंबर 2021 का। ठीक, विषय प्रारंभिक अर्हता परीक्षा 2021 द्वारा मुख्य परीक्षा के अंतर्गत प्रस्तावित स्वास्थ्य कार्यकर्ता महिला के पदों पर चयन किए जाने हेतु परीक्षा योजना एवं पाठ्यक्रम। तो इसको क्या करिएगा आप देखिए जो है क्या, प्रश्नों की संख्या 100 होगी, निर्धारित कुल अंक 100 होगा और समयावधि <coughs> 120 मिनट या 2 घंटे। तो ये आपका इसमें बहुत सारे चीजें दी हुई है, इसको आप एक बार निकाल के पढ़ लीजिएगा और इसको जो है संस्था के टेलीग्राम चैनल पर डाल दिया जा रहा है, वहां से निकाल कर एक बार पढ़ लीजिएगा ध्यानपूर्वक। परीक्षा बीच में होगा और आराम से अपनी तैयारी में इसमें जो भी अभ्यर्थी हैं लग जाए। आप सभी का भविष्य का सवाल है तो इसमें मेहनत करिएगा, क्योंकि बहुत सारे अभ्यर्थी हैं, ऐसा नहीं है कि अभ्यर्थियों की संख्या कम है उत्तर प्रदेश में, इसलिए सभी लोग खूब मेहनत करें और इसमें सफल हों। धन्यवाद।